एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ आप सबका become English champion YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम जो स्टोरी रीड कर रहे हैं उस स्टोरी का नाम है Cocoon एंड the Butterfly. तो इस स्टोरी में जितने भी वर्ड्स यूज़ हुए हैं तो मैंने इनको येलो कलर में हाईलाइट कर दिया है ताकि आपकी वोकेबलरी इंप्रूव हो सके। और स्ट्रक्चर्स मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पर कौन सा स्ट्रक्चर यूज़ हो रहा है। हर वर्ड की एग्जैक्ट हिंदी के साथ आपको ये स्टोरी मैं पढ़ के दिखाने वाला हूँ। तो चलिए इसको रीड करना शुरू करते हैं। तो ये स्टोरी है Cocoon एंड the Butterfly. तो Cocoon किसको बोला जाता है? Cocoon बोला जाता है सुरक्षा कवच को। आप यहाँ पे देखिए लास्ट में ये वर्ड लिखा हुआ है सुरक्षा कवच, और Butterfly इज तितली। तो story goes like this. Once, once का मतलब क्या होता है? एक बार। वंस इज एक बार। There lived रहता था, अ मैन एक आदमी, नेम्ड जिसका नाम था ब्रूस। वन डे एक दिन, ही सो उसने देखा, अ Cocoon एक सुरक्षा कवच। तो Cocoon को आप सबसे पहले याद कर लें, सुरक्षा कवच। वंस मतलब एक बार। और जब हमें किसी का नाम बताना हो तो हम क्या करते हैं, नाम बताने के लिए एक वर्ड यूज़ करते हैं नेम्ड। तो इसको आप याद कर लें अच्छे से, नेम्ड। और यहाँ पे कौन-कौन सा स्ट्रक्चर यूज़ हुआ है? There lived, इसका मतलब रहता था। ही सो उसने देखा, पास्ट इंडेफिनिट। इसके बाद लिखा है ही लव्ड बटरफ्लाइज, उसको बटरफ्लाइज बहुत पसंद थी। तो ही लव्ड, ये हमारा पार्ट वन का लेसन है लाइक लव हेट वाला। तो ही लव्ड उसे बहुत पसंद, पसंद थी कौन? बटरफ्लाइज, तितलियाँ। एंड और हैड अ क्रेज़, और उसको पागलपन था। अब क्रेज़ मतलब क्या होता है? पागलपन। तो उसे पागलपन था फॉर किसके लिए? इट्स, इट्स मतलब Butterfly के वंडरफुल शानदार कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स के लिए। जो भी तितली के कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स होते हैं, शानदार कॉम्बिनेशन कलर्स का, उसके पीछे वो दीवाना था, क्रेजी था, पागल था। इन फैक्ट वास्तव में, तो इन फैक्ट इज वास्तव में, जिसको आप बोलते हैं दरअसल या फिर हकीकत में। तो इन फैक्ट वास्तव में, ही यूज्ड टू स्पेंड वो बिताया करता था। तो हमारा अगेन एक और स्ट्रक्चर है ही used to. Used to बताता है पास्ट एक्शन को। तो ही used to spend a lot of time, वो बहुत समय बिताया करता था अराउंड बटरफ्लाइज, बटरफ्लाइज के इर्द गिर्द या उसके आसपास।
ब्रूस न्यू, ब्रूस जानता था, पास्ट इंडेफिनिट, क्या जानता था? हाउ, कैसे, अ Butterfly वुड Struggle, कि एक Butterfly Struggle करेगी। अब यहाँ पे कौन सा स्ट्रक्चर यूज हुआ हमारा? This is Bruce knew, Bruce जानता था, और ये हमारा पास्ट हुआ और ये फ्यूचर का सेंटेंस, तो पास्ट प्लस वुड का लेसन। तो हमारा जब फ्यूचर में सेंटेंस होता है तो हम वहाँ पे विल की जगह वुड का यूज़ करते हैं। तो ब्रूस न्यू जानता था हाउ, कैसे, अ Butterfly वुड Struggle, कि एक Butterfly कैसे संघर्ष करेगी, यानी कि स्क्रैम्बल। Struggle का मतलब होता है स्क्रैम्बल या संघर्ष करना। तो इंग्लिश में एक और वर्ड आपको दिया मैंने, स्क्रैम्बल। तो ब्रूस जानता था कि कैसे एक Butterfly Struggle करेगी टू ट्रांसफॉर्म, रूपांतरित होने के लिए, मतलब ट्रांसफॉर्म होने के लिए, फ्रॉम कहाँ से, from an ugly caterpillar into a beautiful one. एक बहुत ही अगली, अगली मतलब क्या होता है, जो, अ, गंदा हो, भद्दा हो या बदसूरत हो, उसको अगली बोला जाता है। भद्दा, कुरूप या बदसूरत। कैटरपिलर किसको बोलते हैं? कोई इसको झींगा बोलता है, कोई इसको इल्ली बोलता है, तो आप इमेज में देख सकते हैं, तो इसको बोलते हैं कैटरपिलर। तो कह रहे हैं कि, अ, ब्रूस जानता था कि कैसे Butterfly Struggle करेगी ट्रांसफॉर्म होने के लिए एक कुरूप झींगे से एक सुंदर, अ, किसी, अ, चीज़ में बनने के लिए। मैनी ऑफ अस, हम में से बहुत, हम में से काफ़ी, नो जानते हैं, हम में से काफ़ी लोग जानते हैं दैट की a beautiful and colourful Butterfly, एक, एक सुंदर और रंगीन तितली कम्स आती है फ्रॉम एन अनअपीलिंग वॉर्म, एक किससे आती है? अनअपीलिंग। अनअपीलिंग का क्या मतलब होता है? अनाकर्षक, अनअट्रैक्टिव, जो अट्रैक्टिव ना हो उसको बोलते हैं अनअपीलिंग। कह रहे हैं कि, अ, हम, अ, मैनी ऑफ अस, हम में से ज़्यादातर जानते हैं, काफ़ी लोग जानते हैं कि एक सुंदर और कलरफुल Butterfly कम्स आती है कहाँ से? फ्रॉम एन, अ, अनअपीलिंग वॉर्म, एक अनाकर्षक कीड़े से। तो वॉर्म बोला जाता है कीड़े को, और अनअपीलिंग अनाकर्षक, अनअट्रैक्टिव। ब्रूस सो, ब्रूस ने देखा a cocoon with tiny opening, एक छोटी सी ओपनिंग के साथ, मतलब छोटा सा वहाँ पे आने का रास्ता था बाहर। तो ब्रूस ने देखा एक Cocoon को, सुरक्षा कवच को, किसके साथ? विद, विद टाइनी ओपनिंग, एक छोटी सी वेरी स्मॉल ओपनिंग के साथ। तो यहाँ पर टाइनी का क्या मतलब होता है? Very small.
इट मेंट, इसका मतलब था, मीन एक वर्ब है जिसका मतलब होता है मतलब होना, और इट मींट इसका मतलब था दैट की द Butterfly वॉज ट्राइंग, कि Butterfly कोशिश कर रही थी टू मेक इट्स वे, अपना रास्ता बनाने की, टू एंजॉय इट्स वर्ल्ड, अपने संसार को एंजॉय करने के लिए। तो यहाँ पर ये जो वॉज का यूज़ हुआ है ये इसीलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पर हमारा पास्ट का, अ, सेंटेंस है, तो पास्ट के साथ कोई सेंटेंस अगर जोड़ते हैं तो वो भी पास्ट में चला जाता है, तो इज़ की जगह वॉज। तो ये वर्ड आप याद कर लें, मेक इट्स वे, अपना रास्ता बनाना। ही डिसाइडेड, अब उसने, ब्रूस ने डिसाइड किया to sit over, sit over and watch, उसने डिसाइड किया बैठ कर देखने का। तो सिट ओवर एंड वॉच मतलब वहाँ पे बैठ कर देखने का। क्या देखने का? हाउ, कैसे, the beauty, the butterfly would come out, कि Butterfly कैसे आएगी बाहर ऑफ द Cocoon, Cocoon से। तो यहाँ पे वुड का यूज़, वुड क्यों यूज़ हुआ? आएगी, फ्यूचर का सेंटेंस है बट पास्ट के साथ जुड़ा हुआ है तो विल का वुड। ही वॉज वॉचिंग, वो देख रहा था। यहाँ पे वॉच क्यों यूज़ किया है? क्योंकि वो एक एक्टिविटी को नोटिस कर रहा था, हलचल को। तो ही वॉज वॉचिंग, वॉच का मतलब क्या होता है? एक तरह से पूरा हरकत को देखना, क्या क्या हो रहा है। तो वो देख रहा था द Butterfly को स्ट्रगलिंग, यानी कि संघर्ष करते हुए। तो he was watching the butterfly struggling, वो Butterfly को संघर्ष करते हुए देख रहा था। तो स्ट्रगलिंग याद कर लें, आ, कोई भी काम कुछ करते हुए, आ, हम यूज़ करते हैं आई एन जी फॉर्म के साथ। कौन सा संघर्ष? टू ब्रेक द शेल, वो जो शेल था मतलब कवच जो था उसको तोड़ते हुए, फॉर सेवरल आवर्स, कुछ घंटों से। अब यहाँ पे आप सोच रहे होंगे फॉर सेवरल आवर्स, यहाँ तो समय दे रखा है, फिर यहाँ पर हैड बीन का यूज़ क्यों नहीं हुआ? ये सेवरल आवर्स जो यूज़ हुए हैं ये Butterfly के लिए यूज़ हुए हैं, और जबकि ही जो यूज़ हुआ है ही वॉज वॉचिंग, तो ये वॉज ही के लिए यूज़ हुआ है। तो आगे लिखा है he spent almost more than ten hours, कह रहे हैं ही स्पेंट, उसने बिताए, ऑलमोस्ट लगभग, मोर देन टेन आवर्स दस घंटों से ज़्यादा, उसने लगभग दस घंटों से ज़्यादा बिताए with the cocoon and the butterfly, cocoon और Butterfly के साथ। The butterfly had been struggling, अब देखिए हैड बीन आ रहा है तो past perfect continuous tense. Butterfly had been struggling, butterfly संघर्ष कर रही थी, वेरी हार्ड बहुत ही ज़्यादा, फॉर आवर्स घंटों से, टू कम आउट बाहर आने के लिए, थ्रू द टाइनी ओपनिंग उस छोटी सी टाइनिंग के थ्रू।
तो आई होप समझ में आया होगा। Butterfly बहुत ज़्यादा Struggle कर रही थी घंटों से ताकि वो बाहर आ सके उस टाइनिंग यानी कि छोटी सी ओपनिंग से। अनफॉर्चुनेटली यानी कि दुर्भाग्य से, तो अनफॉर्चुनेटली मतलब दुर्भाग्य से यानी कि जिसकी किस्मत अच्छी नहीं होती, और फॉर्चुनेटली मतलब किस्मत से या सौभाग्य से। तो आप इसको अनलकीली बोल सकते हैं, अनफॉर्चुनेटली बोल सकते हैं। तो कह रहे हैं अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्य से, इवन आफ्टर कंटिन्यूस अटेम्प्ट्स यानी कि लगातार प्रयासों के बाद भी, इवन आफ्टर मतलब के बाद भी, तो इवन आफ्टर थोड़ा सा एम्फेसाइज करता है कि इसके बाद भी, किसके बाद, कंटिन्यूस अटेम्प्ट्स। तो कंटिन्यूस अटेम्प्ट्स मतलब होता है लगातार प्रयास। तो अटेम्प्ट्स मतलब यहाँ पे प्लूरल है, इसका मतलब बार बार जो लगातार प्रयास थे। इवन आफ्टर कंटिन्यूस अटेम्प्ट्स यानी कि लगातार प्रयासों के बाद भी, कौन से प्रयास, आ, कौन से, कितनी देर वाले प्रयास, फॉर सेवरल आवर्स यानी कि घंटों के लगातार प्रयासों के बाद भी, देयर वॉज नो प्रोग्रेस, कोई भी प्रोग्रेस नहीं थी यानी कि उन्नति नहीं थी। इट सीम्ड, ऐसा लगा, दैट कि the butterfly tried its best, कि जो Butterfly है उसने अपना बेस्ट किया, एंड और could not give any more try, और और ज़्यादा ट्राई वो नहीं दे सकी, नहीं कर सकी। तो कह रहे हैं ऐसा लगा कि Butterfly ने अपना बेस्ट किया लेकिन वो और ज़्यादा ट्राई नहीं दे सकी। तो ये हमारा कुड का लेसन, सका सकी सके। इसके बाद है ब्रूस। ब्रूस कौन? Who, relative pronoun Bruce, who had a passion, जिसमें एक जज्बा था, एंड लव और प्रेम था, फॉर बटरफ्लाइज, तितलियों के लिए। तो ये जो है ये हु के साथ है सारा रिलेटिव प्रोनाउन। तो ब्रूस डिसाइडेड, ब्रूस ने डिसाइड किया, और ब्रूस कौन? जो जिसके पास पैशन था और लव था बटरफ्लाइज के लिए। तो ब्रूस ने डिसाइड किया टू हेल्प द Butterfly, तितली की मदद करने का। तो अब क्या हुआ, he got a pair of scissors, वो एक कैंची लेकर आया। अ पेयर ऑफ सीजर्स मतलब एक कैंची लेकर आया, एंड और ट्वीक्ड द Cocoon, और जो Cocoon था उसको ट्वीक्ड कर दिया। अब ट्वीक का मतलब क्या होता है, तो इसको भी आप ध्यान से समझ लीजिएगा, बेहतर बनाना, मरोड़ना या सुधारना। तो ट्वीक मतलब किसी चीज़ को बेहतर बनाना, मरोड़ना या फिर उसको सुधारना। तो वो जो, अ, अ, ब्रूस था वो सीजर लेकर आया। क्यों लेके आया? ट्वीक करने के लिए, सुधारने के लिए Cocoon को। क्या सुधारना था उसको? टू मेक लार्जर ओपनिंग, क्योंकि उसको जो ओपनिंग थी टाइनी थी, बहुत छोटी थी, उसको लार्ज करना था। तो लार्ज करने के लिए उसने उसको लार्ज कर दिया, मतलब सीजर से।
आ, किसके लिए? फॉर द Butterfly, Butterfly के लिए। एंड और रिमूव्ड द रिमेनिंग Cocoon, और रिमूव कर दिया जो भी बचा कुचा रक्षा कवच था उसको। तो यहाँ पे एक वर्ड आया है रिमेनिंग, रिमेनिंग मतलब बचा हुआ। तो क्या मतलब हुआ इसका कि he got a pair of scissors, वो एक कैंची, अ, का कैंची लेकर आया। तो सीजर नहीं बोलते इसको, सीजर्स बोलते हैं हमेशा, तो इसका सिंगुलर नहीं होता है। तो सीजर लेके आया और उसने Cocoon को सुधारा, और क्या किया सुधार के, लार्ज कर दी उसकी ओपनिंग Butterfly के लिए, और जो बाकी का बचा हुआ Cocoon था उसको भी रिमूव कर दिया। अब क्या हुआ, the Butterfly emerged without any struggle. अब जो, अ, Butterfly थी, इमर्ज, इमर्ज मतलब होता है बाहर, अ, निकलना, उभरना, प्रकट होना। यहाँ पे आप ये वर्ड याद कर लें, उभरना, निकलना, प्रकट होना। तो वो जो, अ, Butterfly थी वो इमर्ज्ड, इमर्ज्ड हुई, यानी कि प्रकट हुई, बाहर निकली, विदाउट एनी Struggle, बिना संघर्ष के, क्योंकि उसने ओपनिंग को बड़ा कर दिया था तो Butterfly को संघर्ष नहीं करना पड़ा। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्य से, द Butterfly लुक्ड, Butterfly दिखी, नो लॉन्गर ब्यूटीफुल, यानी कि सुंदर नहीं दिखी, एंड और हैड अ स्वॉलन बॉडी, और उसकी बॉडी सूजी हुई थी। तो यहाँ पे स्वॉलन का मतलब क्या होता है, सूजा हुआ। तो स्वॉलन बॉडी इज सूजा हुआ, फूला हुआ, तो स्वॉलन बॉडी सूजी हुई बॉडी। तो कह रहे हैं दुर्भाग्य से Butterfly दिखी सुंदर नहीं। तो नो लॉन्गर मतलब क्या होता है, नो लॉन्गर मतलब अब और नहीं, पहले कोई कुछ था अब नहीं है। तो Butterfly looked no longer beautiful, अब वो सुंदर नहीं दिखी, and had a swollen body, और उसकी बॉडी सूजी हुई थी, फूली हुई थी, विद स्मॉल, अ, छोटे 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 और विदर्ड विंग के साथ। विदर्ड क्या होते हैं, मुरझाए हुए, तो मुरझाया हुआ आप यूज़ कर सकते हैं विदर्ड। तो झुरीदार, मुरझाया हुआ या फीका, इसको बोलते हैं विदर्ड। तो क्या मतलब इसका पूरा निकला कि, अ, दुर्भाग्य से Butterfly अब और सुंदर, अ, नहीं दिखी और उसकी बॉडी सूजी हुई थी, विद स्मॉल छोटे और, अ, मुरझाए हुए विंग्स के साथ। ब्रूस वॉज हैप्पी, ब्रूस खुश था, दैट की ही मेड द Butterfly, उसने हेल्प करी Butterfly की come out of the cocoon, cocoon से बाहर निकलने के लिए। तो ये हमारा मेक पॉजिटिव वर्ब है, मेक फिर समवन फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो उसने Butterfly को बाहर निकाला Cocoon से, विदाउट एनी मोर स्ट्रगल्स, ज़्यादा संघर्ष के साथ नहीं। तो ही कंटिन्यूड, उसने जारी रखा to watch the Butterfly, Butterfly को देखना। And he was quite eager, और वो काफ़ी उत्सुक था। अब यहाँ पे ये वर्ड आया है उत्सुक, उत्सुक मतलब होता है ईगर।
और क्वाइट मतलब काफ़ी, तो क्वाइट ईगर मतलब क्या हुआ, काफ़ी उत्सुक। तो कह रहे हैं कि आ, उसने जारी रखा Butterfly को देखना और वो काफ़ी उत्सुक था to watch the butterfly, butterfly को देखने के लिए फ्लाई, उड़ते हुए, विद इट्स ब्यूटीफुल विंग्स, उसके सुंदर विंग्स के साथ। ब्रूस थॉट, ब्रूस ने सोचा दैट कि एट एनी टाइम, किसी भी समय, the butterfly might expand the wings, जो Butterfly है वो अपने विंग्स को, पंखों को एक्सपेंड कर सकती है, यानी कि खोल सकती है या विस्तृत कर सकती है। तो फैलाना या विस्तार करना मतलब एक्सपेंड कर देना, और श्रिंक मतलब सिकुड़ना। तो कह रहे हैं कि ब्रूस ने सोचा कि किसी भी समय वो जो Butterfly है माइट एक्सपेंड, वो एक्सपेंड कर सकती है, विस्तृत कर सकती है, खोल सकती है, फैला सकती है अपने विंग्स को। और क्या कर सकती है, श्रिंक द बॉडी, और अपने बॉडी को सिक-, सिकुड़ा सकती है। श्रिंक मतलब सिकुड़ना, तो अपनी बॉडी को सिकुड़ा सकती है। And the wings could support the body, और जो विंग्स हैं वो बॉडी को सपोर्ट कर सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्य से, नाइदर, तो इसको नीदर, नीदर बोला जाता है, but I pronounce it at as neither, तो मुझे नाइदर ठीक लगता है तो मैं नाइदर बोलता हूँ, बट अगर आपको लगता है तो आप नीदर बोल सकते हैं। तो unfortunately neither the wings expanded, कह रहे ना तो विंग्स एक्सपेंड हुए और एनलार्ज्ड, और, और बड़े हुए, ना तो विस्तृत हुए, ना फैले और ना वो बड़े हुए, नोर, और ना ही द स्वोलन बॉडी रिड्यूस्ड, और जो सूजी हुई बॉडी थी वो कम हुई। अब यहाँ पे देखिए नाइदर और नोर, ये मैंने आपको करा रखा है, वीडियो नंबर हंड्रेड के आसपास है। तो नाइदर के बाद एक पूरा सेंटेंस, नोर के बाद दूसरा पूरा सेंटेंस। तो नाइदर नोर के कम से कम चार पांच रूल्स मैंने आपको बताए हैं, उसमें से एक रूल ये यूज़ हो रहा है, neither sub sentence one nor sentence two. तो कह रहे हैं दुर्भाग्य से ना तो उसके विंग्स एक्सपेंड हुए या फिर बड़े हुए, और ना ही उसकी सूजी हुई बॉडी रिड्यूस हुई, कम हुई। अब क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्य से द Butterfly जस्ट क्रॉल्ड। अब जो Butterfly थी उसने सिर्फ क्या किया, क्रॉल किया। क्रॉल मतलब क्या होता है, क्रॉल मीन्स रेंगना, हाथ पैरों पर चलना। तो वो सिर्फ, वो सिर्फ रेंगी अराउंड, इधर उधर, विद विदर्ड विंग्स, अपने मुरझाए हुए विंग्स के साथ, एंड ह्यूज बॉडी, और बड़ी बॉडी के साथ। ह्यूज मतलब होता है विशाल या बहुत बड़ा। तो अब उसके पास कोई चारा नहीं था क्योंकि उसके जो, आ, उसके जो विंग्स थे वो काफ़ी विदर्ड थे, यानी कि मुरझाए हुए थे, और अब वो क्रॉल के सिवा कुछ कर भी नहीं सकती थी। तो Butterfly ने सिर्फ क्रॉल किया इधर उधर अपने विदर्ड विंग के साथ और अपनी विशालकाय बड़ी बॉडी के साथ।
It was never able to fly all through its life. तो इट मतलब Butterfly के लिए, एबल मतलब लायक। इट वॉज नेवर एबल यानी कि वो कभी भी योग्य नहीं हो, नहीं, अ, होगी to fly all throughout his, his life, मतलब अपने पूरे जीवन भर वो उड़ नहीं सकती है। तो यहाँ पे वॉज है क्योंकि पास्ट की बात कर रहे हैं, तो वो अप-, मतलब कभी भी एबल नहीं होगी अपने, अ, पूरी लाइफ उड़ने के लिए वो। ऑल्दो हालांकि ब्रूस डिड इट, ब्रूस ने किया ये इट विद गुड इंटेंशन, अच्छे इरादे के साथ। तो गुड इंटेंशन मतलब होता है अच्छा इरादा। तो ब्रूस ने ये किया अच्छे इरादे के साथ, अच्छे इंटेंशन के साथ। लेकिन क्या हुआ, only going through the struggle, केवल संघर्ष से गुजर कर ही the butterfly would have emerged, वो बाहर निकल चुकी होती like any other beautiful butterflies, दूसरी, अ, सुंदर मत-, अ, बटरफ्लाइज की तरह। तो कह रहे हैं कि उसने ये किया ब्रूस ने अच्छी इंटेंशन के साथ, लेकिन only going through the struggle, uh, struggle से गुजर कर ही Butterfly वुड हैव इमर्ज्ड, वो निकल सकती थी, वो उभर सकती थी किसी भी, अ, अदर Butterfly की तरह। तो यहाँ पे अगेन एक वर्ड आया इमर्ज। इमर्ज मतलब प्रकट होना, उभरना और निकलना। द कंटिन्यूस एफर्ट, जो लगातार प्रयास था, from the butterfly to come out of its cocoon, कह रहे हैं जो लगातार प्रयास है, अ, फ्रॉम द Butterfly, Butterfly की तरफ से, तो लगातार प्रयास एक तितली की तरफ से टू कम आउट, बाहर आने के लिए, ऑफ इट्स Cocoon, अपने Cocoon से, वुड, अभी क्या होगा, let the fluid stored in the body convert. अब यहाँ पे पहले ये समझें, ये लेट का लेसन है, लेट के साथ कोई चीज़ आती है फिर हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं लेट समथिंग कन्वर्ट, तो किसको कन्वर्ट करने की बात हो रही है, एक बार इसको अच्छे से समझ लें कि कंटिन्यूस लगातार जो प्रयास थे तितली की तरफ से Cocoon से बाहर निकलने के लिए, तो वुड वो क्या करते, लेट करने देते, क्या करने देते, फ्लूइड स्टोर्ड, जो जमा हुआ फ्लूइड था कहाँ पे, इन द बॉडी, बॉडी में उसकी, तो वो कन्वर्ट हो जाता इनटू विंग्स, विंग्स के अंदर। तो लगातार प्रयास Butterfly की तरफ से Cocoon से बाहर निकलने के लिए, तो वो हेल्प कर, अ, उसने, उसने हेल्प किया होता, अ, फ्लूइड जो स्टोर था बॉडी के अंदर उसको कन्वर्ट करने में, अ, इनटू विंग्स में। दस इस तरह से, दस का मतलब इस तरह से या इसीलिए, तो इस तरह से the body would become lighter, इस तरह से बॉडी लाइटर हो जाती एंड स्मॉलर और छोटी हो जाती। And the wings would be beautiful and large, और जो विंग्स थे वो सुंदर होते और लार्ज होते। If we do not want to undergo any struggle, अगर हम किसी भी संघर्ष से नहीं गुजरना चाहते, तो अंडरगो इज सहना या गुजरना। अगर वी डू नॉट वांट नहीं चाहते, अगर हम नहीं चाहते अंडरगो गुजरना किसी भी स्ट्रगल से, we would not be able to fly, हम उड़ नहीं पाएंगे। तो आई होप आपको समझ में आई होगी स्टोरी। ब्रूस ने तितली की मदद कर दी थी, उसको स्ट्रगल नहीं करने दिया, जिसकी वजह से वो अब उड़ नहीं पाई। तो क्या मोरल निकलता है इस स्टोरी का? Struggle makes us shine. जो संघर्ष है वो हमें शाइन करने में हेल्प करता है, हमें चमकाने में मदद करता है। तो आई होप समझ में आई होगी आपको स्टोरी और काफ़ी सारे वर्ड्स आपने सीखे होंगे। तो स्टोरी कैसी लगी बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और अगर आप में से कोई भी स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश को सीखना चाहता है तो आप मेरे कोर्स को ज़रूर ज्वाइन करें। उसके लिए आप बिकम English Champion ऐप को डाउनलोड कर लें। उसमें मेरा वन ईयर का कोर्स है जिसमें प्लस सिक्स हंड्रेड वीडियोज़ हैं, मेरी एट बुक्स की पीडीएफ फाइल है जिनको आप कभी भी पढ़ सकते हैं, फेसबुक ग्रुप है अलग से स्पीकिंग प्रैक्टिस के लिए, और भी बहुत कुछ है। तो उसका प्राइस है just five ninety nine for one year. तो अभी ऐप को डाउनलोड करें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, या फिर प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड करें। So thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, और ये बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। So thank you, see you in the next video.